सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को हिट कीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटस नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेए अज मेरे लेके आई हूं कद्डू कीजिए बहुत ही सिंपल सब्जी बनने में बहुत आसान है और खाने में बहुत स्वाधिश नगती है मसालां में हल्दी ली दिया है है अफ कस्मिरी ले झाहे हों कश्मीरी दान नौर्मल ले सकते हैं यहां पर मैंने लिया है जीरा पाउडर नमक स्वाधुमसार चुटकी वर हींग दिंगे हम आधा चम्मत के करीवन जीरा है इसी का वन्थर ये कलोंजी है मगरेल के बीच और आधी चम्मत ही ये मेथी के दाने है तेल हमें चहिए होगा आधा किलो कद्दू है जिसको मैंने भ यहां चुटा अध्रक का तुकड़ा और दो हरी मिर्च को बीच में से कट लगा के मैंने उसके सारे सीट्स निकाल दिये हैं जिसकी वज़े से ये तीखा बिल्कुल भी नहीं नगी यहां पर चाहिए हम चुट पाउडर आधा चम्मच धनिया हमें चाहिए होगा गानिशि चलिए अब स्टाइ पर इसथ करी रिवाड ले के लिए चाहिए यहां उसके लि Bowl उन्हां राए चाहिए मैंने नोंस्टिक लाइे लिए बिल्कुल लेख घर सकते हैं, यहां बैने ज्या करम हरी है यहां नोंस्टिक करiens यगानिय लिख अए तेल नंस्टिक करते हैं अपर अच्छे से गोर्लन फ्राय करेंगे यहां पे जीरा भी डाल दूंगी मगरेल के बीच इन सब को साथ साथ हम फ्राय करेंगे ताकि अच्छे से भून जाएं आज को आमको तेजी रखना है इसमें डाल देंगे अध्रा किया चुल और मिर्च का यह क्रश्परा हुआ हमारा ते चलाईए आज को बिल्कुल मीधियम रखना है नहीं तो यह जल जाएगा और साथ है साथ मेथी के दाने तो तो तेख बिल्कुल चेंज हो जाएगा इसलिए आज को धीवा रखें एक अच्छी सी खुश्पू आगई है प्रैंस इसमें एड करेंगे अब हमारे यह अच्छी से मिलाएंगे आजा मिनट मिलाने के बाद आज को हम मीधियम हाई पर करेंगे एड करेंगे इसमें हम हल्दी वन थर्ड चिली प्रेक पीखा जितना पसंद करते हैं आदा चम्मल जी रखावले नमक स्वाधन चार लेंगे अब हो पर शुचकों अच्छी ने हो जालेंगे एक मिनट मिलाने के बाद अब पर के दूशके इसमें हींग डालेगे हरकिकोंति हींग टेल में नहीं लाला हैं इसे हमें मसालों को अिश्री से मिलाने के बाद आपनाएगे फिर देखेंश इस सबजिका तेस्ट होगा और अगर आप उसे सूखी बना रहे हैं क्योंकि इसमें पानी होता है और बनने के टाइम में ये वह रिलीज होता है अब हम इसको तक्रीवन तीन मिनट के लिए फ्रेंट्स मीडियम हाई पे कवर करके रख देंगे तीन मिनट हो गया है फ्रेंट्स एक बहुत ही अच्छी खुश्बू आने लग गई है मैंने इसे फ्रेंट्स तीन मिनट के बीच में एक बार चला के बेख लिया था अब हम इसमें एग करेंगे अन्चूर पावर्डर मिला देंगे हमारी सब्जी बस बनके तयार है फ्रेंट्स तो इसे और स्पीम करना पड़ेगा हमें एक मिनट के लिए इसे और रखेंगे हम डखेंगे करेंगे एक मिन व्रेंट्स और हमारी सब्जी बनके बिल को तयार है जली यह ज़ी अब इसे सफ कर लेते हैं जैस आफ पर देंगे अम्हें थे मने सफ कर लिए फ्रेंड्स अब इसके ऊपर मैं यह दनिया गार्निश कर दूंगी लीजे फ्रेंट्स तयार है हमारी सिंपल जल्दी बन जाती है लेकिंग खाने में इसका कोई जबाब नहीं बहुत ही स्वादिश लगती है इसे आप सर्फ कीजे पूरी पराथा रोटी के साथ यह सब को पसंद आएगी लाइक कीजे मेरे वीडियो को शेयर करना ना भूले और इस रेसिपी को बनाने के बाद कमेंट क करना बिलकुल ना भूले थैंक्स पर वाचिंग आशु स्वाम की चिन थैंक यू